सो हेलो गाइस, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज के इस वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम हमारे गद्य संकलन का जो पांचवा चैप्टर है आउटसाइडर, हम इसका लाइन टू लाइन एक्सप्लेनेशन जो है वो करने वाले हैं। लेकिन अभी आपको जो स्क्रीन है वो वाइट दिख रहा होगा। इसका कारण ये है कि इससे कि पहले मैं मेन चैप्टर पे जाऊँ, मैं कुछ कंसेप्ट्स हैं इस चैप्टर के रिगार्डिंग जो कि आपको समझाना चाहता हूँ। देखिए, ये जो चैप्टर है ये बेसिकली हमारा जो मेन कैरेक्टर इसमें है उसका नाम है नीलम, उनका नाम नीलम है, ठीक है। लेकिन नीलम के साथ साथ इसमें और भी बहुत सारे कैरेक्टर्स हैं, तो उन सभी कैरेक्टर्स के बारे में पहले अगर हम जान लेते हैं तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि मैं बीच-बीच में अगर बोलते जाऊंगा कि ये उसका वो लगता है, ये उसका वो लगता है, तो वो उतना ठीक नहीं रहेगा, ठीक है। तो मैं उसी हिसाब से आपको पहले इसके अंदर में जो भी कैरेक्टर्स हैं मैं वो कैरेक्टर्स के बारे में आपको बता देता हूं, और फिर हम अपना जो मेन आज का लेक्चर है वो स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो अगर मैं बताऊं तो इसमें सबसे पहले या फिर जो सबसे मेन कैरेक्टर है वो है नीलम। नीलम जो है वो हमारे यहाँ की मेन कैरेक्टर है, ठीक है। नीलम मेन कैरेक्टर है। अब नीलम के तीन भाई और एक बहन है, ठीक है। नीलम का तीन भाई है और एक बहन है। तो पहले भाई का नाम जो कि सबसे बड़ा भाई है उसका नाम है सुदीप, ठीक है। फिर सुदीप के बाद जो उसका मझला भाई है उसका नाम है सुजीत, और सुजीत के बाद जो सबसे छोटा भाई है उसका नाम है सुमित, ओके, ठीक है। और नीलम जी का एक बहन भी है, इनकी एक बहन है जिनका नाम है पूनम, और पूनम को यहाँ पे बहुत बार-बार पम्मी नाम से संबोधित किया गया है, और सुदीप को यहाँ पे दीपू नाम से बहुत बार बुलाया गया है, ओके। तो ये है हमारे मेन कैरेक्टर्स। अब यहाँ पे नीलम के जितने भी भाई बहन हैं सबके सबका शादी हो गया है, और सबका अगर मैं इसके बात करूं सबके पति पत्नियों के बारे में, तो सुदीप की पत्नी जो है उसका नाम है सुषमा, ओके। फिर सुजीत की जो पत्नी है उसका नाम है अलका, और सुमित की जो पत्नी है उसका नाम है नेहा, और पूनम का जो पति है उसका नाम है नरेश, ओके, तो ये नीलम हमारी मेन कैरेक्टर, नीलम के ये सभी भाई बहन और ये वाइट और ये ब्लू में जो जो लोग हैं वो सब उनके, मतलब जिनको हम लोग क्या बोलते हैं, जिनको इंग्लिश में पति पत्नी कहते हैं या फिर स्पाउस कहते हैं, वो हैं, ठीक है। और इसमें और एक बहुत एक कैरेक्टर है जो कि ऑल्दो हमारे लिए इम्पोर्टेंट नहीं है बट फिर भी उसके बारे में हम जान लेते हैं, तो वो है प्रिया। अब प्रिया कौन है? प्रिया सुदीप और सुषमा की बेटी है, ओके। तो ये हमारा जो इस चैप्टर का जो मेन कैरेक्टराइजेशन है कि इस चैप्टर में जो जो मेन कैरेक्टर्स हैं वो मैंने यहाँ पे आपको बोल दिए हैं। हमारा जो मेन प्रोटैगनिस्ट है वो नीलम है, फिर नीलम के तीन भाई और एक बहन है, उसमें से एक भाई जो कि सबसे भाइयों में सबसे बड़ा भाई है उसका नाम है सुदीप। जस्ट अ सेकेंड, भाई उन, उनमें से जो सबसे बड़ा भाई है उसका नाम है सुदीप, और सुदीप के बाद यहाँ पे सुजीत है जो कि मझला भाई है, और उसके बाद सुमित है जो कि सबसे छोटा भाई है। और ये इनके भाई बहन हैं और इन्हीं का यहाँ पे मेन कैरेक्टराइजेशन बोला गया है। अब सभी का, अब उनका पति पत्नी भी है जिनका भी नाम मैंने आपको बोल दिया है। अब वो स्क्रीन से गायब हो गया, पता नहीं कहाँ गया है, मुझे अगर मिलेगा तो मैं दे दूंगा। लेकिन आप एक काम कीजिए, आप थोड़ा सा पहले जा करके उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्योंकि वो जो मैंने बोला वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके बिना हमें ये लेक्चर समझने में बहुत मुश्किलें आएंगी। तो इसीलिए आप पहले उसे एक बार देख लीजिए और फिर हम अपना जो मेन है उसकी तरफ बढ़ते हैं। ओके, मैं देखता हूँ अगर यहाँ पे मिलता है। अच्छा ठीक है, अभी नहीं मिल रहा है। तो होप आपको समझ में तो आ गया होगा कि इसका कैरेक्टराइजेशन जो है वो कैसे है। अब हम अपना मेन जो हमारा स्टोरी है हम उस पर आते हैं। तो ये जो स्टोरी है इसका नाम जैसे हम आउटसाइडर, इसका हम लोग समझ के हमें पता चल रहा है, तो इससे हमें यही पता चलता है कि कोई बाहरी वाला, आउटसाइडर मतलब क्या होता है? आउटसाइडर मतलब एक ऐसा आदमी जो कि बाहर में रहता है, समबडी हु स्टेज आउट। तो ठीक इसी तरीके से इस स्टोरी में आउटसाइडर के बारे में हमें बोला गया है, जो कि और कोई नहीं, हमारी जो मेन कैरेक्टर नीलम है वही आउटसाइडर है। नीलम क्या करती है, वो एक बहुत जिम्मेदारी लेने वाली स्त्री रहती है, जिसने जिम्मेदारियों के बोझ तले उसका पूरा जीवन निकल जाता है और भ-, और पूरे जीवन भर उसने बस यही काम किया कि उसने अपने परिवार को खुशी रखना, अपने परिवार की सुख समृद्धि के लिए काम किया। लेकिन अंत में इस परिवार से उसे कुछ भी नहीं मिला। ये परिवार जिसके लिए उसने अपनी ज़िंदगी तक कुर्बान कर दी, वो परिवार उसे एक आउटसाइडर मानता है। मतलब जो कि परिवार के अंदर में क्लेश होता है, उसी के बारे में यहाँ पे बताया गया है। बहुत ही अच्छी कहानी है, एक पारिवारिक संदेश भी हमें ये देती है कि परिवार में हर किसी के बारे में सोचना तो ठीक है, लेकिन उससे पहले कुछ समय हमें अपने बारे में भी सोचना चाहिए। तो आइए इसको देखते हैं। तो स्टेशन से लौटते हुए रात के 11 बज गए थे। एक जोड़े के हनीमून पर रवाना होते ही शादी का कार्यक्रम एक तरह से संपन्न हो गया था। नीलम थकान से निढाल हो रही थी, पर सब कुछ ठीक से निपट जाने से मन एकदम हल्का हो गया था। अब वह निश्चिंत होकर बिस्तर में दुबक जाना चाहती थी। अब जैसा कि मैंने आपको कहा कि इसका जो मेन कैरेक्टर है वो है नीलम। नीलम के तीन भाई हैं, सुदीप, सुजीत और सुमित, और उनकी एक बहन है जिनका नाम था पूनम। अब इसमें सुदीप, सुजीत और पूनम, इन तीनों की शादी हो गई थी और सुमित की शादी अभी-अभी हुई थी। मतलब जो सबसे छोटा भाई था उनके परिवार में, उसकी शादी अभी-अभी हुई थी और, और उसकी जो शादी थी वो नेहा नाम की लड़की से हुई थी। और इन दोनों का शादी हो जाने के बाद सब इनको हनीमून पे छोड़ने के लिए आए हुए थे। तो उनको छोड़ते हुए उन्हें रात के 11 बज गए थे, मतलब उनको ट्रेन में छोड़ते हुए सब स्टेशन पे छोड़ने गए थे और रात के 11 बजे वो सब वापस आए थे। और क्योंकि शादी में बहुत ज़्यादा थकान होती है तो वही हुआ था, और नीलम इतना ज़्यादा शादी में खट चुकी थी कि अब वह आराम करना चाहती थी। उन दोनों जोड़ों को जब शादी पे भेज दिया गया तो जो भी काम था वह सब कुछ हो गया था और अब नीलम चाहती थी कि वह आराम करे। पर जनता का इरादा कुछ और ही था। बच्चों को जबरदस्ती सोने के लिए भेजकर सबके ड्राइंग रूम में ही जम गए थे। थोड़ी देर बैठ लो ना दीदी, पूनम ने कहा। पिछले दिनों इतनी भागम भाग मची रही कि फुर्सत से बैठकर दो बातें भी ना हो पाई। और अब नीलम का तो यह मन था कि वह जाकर आराम करे, लेकिन जनता मतलब जो भी वहाँ पे और लोग थे, जो उनके तीनों भाई उन उनके दो भाई और उनकी पत्नी, फिर उन, उसका जो बहन और बहन का पति, मतलब जो भी लोग उसके साथ में शादी में आए हुए थे घर पे, वह सब कुछ और ही चाहते थे। वह सब चाहते थे कि शादी के समय में वो लोग मिल नहीं पाए थे तो अभी वो लोग मिल करके थोड़ी सी बातें करते हैं, जैसे गेट टुगेदर होता है। और ये बहुत जगहों पे होता है कि शादी के या फिर किसी भी काम के बहाने लोग आपस में एक जगह पे इकट्ठा तो होते हैं, लेकिन सही मायने में वो लोग कभी भी मिल नहीं पाते हैं। सही मायने में जो मिलना है वो उस काम के हो जाने के बाद ही हो पाता है। तो इसीलिए वह सभी चाहते थे कि वो लोग नीलम के साथ बैठे थोड़ा सा बातचीत करे, लेकिन जो असली वजह थी वो कुछ और ही थी। पम्मी ठीक ही कह रही थी, घर की इस आखिरी शादी में पूरा परिवार इकट्ठा हो गया था। सुदीप तो इतनी दूर कनाडा से आया था, पर कुशल क्षेम पूछने के अतिरिक्त उससे भी ज़्यादा बातें करने का वक्त ही नहीं मिल पाया था। पूरे वक्त आपाधापी ही मची रही। अब जाकर थोड़ी फुर्सत मिली है तो इन लोगों के जाने की घड़ी भी पास आ गई है। पूनम चार दिन बाद अपने ससुराल चली जाएगी। सुदीप भी अपने ससुराल वालों से मिलना चाहेगा। भला इतनी दूर बार बार आना कहाँ होता है? शादी के बाद पहली बार तो आना हुआ है। सुषमा भी तो अपनों से मिलने के लिए कुल बुला रही होगी। अब यहाँ पे बहुत सारे अलग अलग कैरेक्टर्स के बारे में बोल दिया गया। तो आप सबसे पहले ये जान लीजिए कि यह जो शादी थी वह घर की आखिरी शादी थी, क्योंकि सबसे छोटे भाई की शादी हो गई, मतलब सबकी शादी हो गई, तो अब इसके बाद और कोई शादी घर में होने वाला नहीं था। तो शादी में हु, हुआ क्या था कि नीलम का जो नीलम के बाद मतलब जो सब जो सेकंड नंबर का बच्चा था उस परिवार का सुदीप, नीलम का छोटा भाई और भाइयों में सबसे बड़ा, तो वो कनाडा में रहता था और वो अपनी पत्नी के साथ कनाडा से यहाँ पे आया हुआ था, लेकिन वो भी कुछ दिनों में चले जाने वाला था। फिर सुजीत भी जो है, सुजीत भी अपने ससुराल वालों के पास जाना चाहता था, ठीक है, सुदीप, सॉरी सुजीत नहीं सुदीप, मतलब यहाँ पे सुदीप और सुषमा जो कि नीलम के छोटे भाई थे, तो उन दोनों के बारे में बताया गया कि वो दोनों कनाडा से आए थे और वो दोनों अब कनाडा जाने वाले थे। और और सुषमा मतलब सुदीप की पत्नी जो थी वह भी कनाडा जाने को उत्सुक थी, क्योंकि दोनों ही कनाडा में रहते थे और उन दोनों की शादी के बाद पहली बार वो लोग इंडिया आए थे और वो भी अपने छोटे भाई के शादी के लिए। तो बहुत खुशी तो हुई थी, लेकिन उन दोनों से बातचीत नहीं हो पाई थी, बस हाल चाल पूछा गया था। तो वो दोनों कनाडा जाने के लिए थे और यही बात यहाँ पे बेसिकली बोला गया है। तो सोने का प्रोग्राम मुलतवी कर नीलम अपनी प्रिय कुर्सी पर बैठ गई। एक सुमित को छोड़कर उसका पूरा परिवार उसके सामने था। सुदीप सुजीत दोनों भाई, उनकी बहुएं सुषमा और अलका, बहन पूनम और उसके पति नरेश।
अपने इसी परिवार के लिए वह पिछले 25 वर्षों से खटती आ रही थी। आज छोटे की शादी के साथ उसकी सारी जिम्मेदारियां पूरी हो गई थी। वह अपने आप को बहुत हल्का और कृतार्थ अनुभव कर रही थी। अब यहाँ पे भी जब नीलम को बोला गया कि आओ दीदी बैठो, तो उसने भी अपना सोने का जो प्रोग्राम था उसे कैंसिल कर दिया और वो भी आकर वहाँ पे उन सभी के साथ बैठ गई। सुमित और नेहा को छोड़कर उसका पूरा परिवार, यानी सुदीप और सुषमा, फिर पूनम और नरेश, सुजीत और अलका, सभी उसके सामने में थे। और यह वही परिवार था जिसके लिए उसने अपनी ज़िंदगी कुर्बान कर दी थी पिछले 25 वर्षों से। मतलब अभी तो नीलम 35 वर्ष की थी, सॉरी 45 वर्ष की थी, लेकिन वह 20 साल की उम्र से वह खुद अपने बच, अपने भाई बहनों को अपने बच्चों की तरह संभाल रही थी, क्योंकि उसके माता पिता नहीं थे, माता पिता का देहांत हो गया था, तो उसके बाद सारा कारभार उसी ने उठा लिया था। तुम सब लोग आ गए, बड़ा अच्छा लगा, शादी में रौनक हो गई, उसने भाव विभोर होकर कहा। अब यहाँ पे जो परिवार के बीच में बातचीत है वो होता है। नीलम जो सबसे कहती है कि तुम लोग आए, बहुत अच्छा लगा। दीदी हम लोगों को तो खैर आना ही था, पर असली रौनक तो बड़े भैया के आने से हुई है, अम्मी बोली। पिछले दिनों शादियों में वे नहीं थे तो बहुत बुरा लगा था। पूनम कहती है कि हमें तो आना ही था, हम तो यहीं रहते हैं, लेकिन सुदीप भैया उनके आने से सबसे ज़्यादा रौनक हुई, क्योंकि वो कनाडा से यहाँ पे आए हुए थे, तो उनका आना सबसे ज़्यादा स्पेशल यहाँ पे बन जाता है। इस बार तो इस बार तो उसे आना ही था, घर की आखिरी शादी जो थी, नीलम ने कहा। और इसके लिए भी तो समधी जी से भी लड़ गई थी, साफ कह दिया था कि भाई साहब जब तक बड़े का प्रोग्राम नहीं आता मैं शादी की तारीख तय नहीं कर सकती, घर की आखिरी शादी है, सबका होना निहायत जरूरी है। अब यहाँ पे नीलम को जब पूनम कहती है कि बड़े भैया के आने से से शादी में रौनक आ गई, तो उसी पर जो नीलम है वो कहती है कि यहाँ पे उसको तो आना ही था, मैं तो समधी जी, मतलब सुमित का जो ससुर था उससे भी उसने झगड़ा कर लिया। सुमित का ससुर जि, जि, जिसकी शादी हुई थी उसका ससुर बार बार कह रहा था कि आप शादी को करवाइए, शादी को करवाइए, लेकिन नीलम जो है वो हमेशा अपने बड़े भाई सुदीप, मतलब उससे छोटा ही था, तो सुदीप के आने का इंतज़ार करते करते जब तक सु, सुदीप नहीं आ जाता तब तक शादी नहीं होगी, यही रट नीलम ने लगाया हुआ था। दीदी तुमने मेरी छुट्टी का इंतज़ार किया, सचमुच बड़ा अच्छा किया, पर बार बार यह आखिरी शादी का जुमला क्यों रट रही हो। अब यहाँ पे जो सुदीप है वह नीलम से कहता है कि मुझे तो आना ही था और और मेरी छुट्टी का तुमने इंतज़ार किया कि जब मेरी छुट्टी होगी तो ही तुम शादी करोगी, तो बहुत अच्छा लगा, लेकिन तुम ये बार बार आखिरी शादी आखिरी शादी क्यों कर रही हो? दीपू, मेरा मतलब इस जनरेशन की शादियों से था, तुम्हारी प्रिया भी तो अब बहुत छोटी है। तो वो कहती है कि इस जनरेशन मतलब हम सबकी जनरेशन का तो शादी हो गया, अब बात करें दूसरे जनरेशन की शादी का, तो तुम अगर ये सोचकर कह रहे हो कि कि ये आखिरी शादी नहीं है और भी शादियां होनी बाकी है, तो वो तो ठीक है, वो तो तुम्हारी बेटी की शादी होगी, लेकिन हमारे जनरेशन, हम भाई बहन के जनरेशन से ये आखिरी शादी थी। अब यही इस चैप्टर का मेन ये है, मतलब जो कि हम लोग इसका एक मेन पॉइंट बोल सकते हैं कि नीलम की का उम्र 45 साल हो गया था, लेकिन अपने भाई बहन अपने परिवार को समर्पित करके उसने अभी तक शादी नहीं की थी। उसका खुद का परिवार, जिसे वह अपना परिवार कह सकती थी, उसके नाम पे सिर्फ उसके पास अपने भाई बहन ही थे और कोई नहीं था। उसने अभी तक शादी नहीं की थी। और ये जो बाकी के लोग थे, ये लोग चाहते थे कि वह शादी कर ले। अब वो तो कहते हैं कि तुम्हें अकेला लगेगा ये सब, लेकिन जो आखिरी जो मेन रीज़न था वो यही था कि जो कि गांव घर में हो जाता है कि बहू के आने के बाद जो भाई होता है, बेटा होता है, वो भड़क जाता है और वो अपनों के अगेंस्ट ही चला जाता है। तो मेन रीज़न यही था कि वो लोग चाहते थे कि नीलम शादी करके कहीं पे बस जाए और और उससे जो है उन सब का पीछा छूट जाए, इसीलिए वो लोग इसकी शादी पर इतना ज़्यादा जोर दे रहे थे। मैं प्रिया की शादी की बात नहीं कर रहा। तो दरअसल हम लोग कहते कहते सुदीप चुप हो गया। अब सुदीप कह ही देता है कि तुम जो कह रही हो कि मैं प्रिया की शादी के बारे में बात कर रहा हूं, तो ऐसा नहीं है। तो जब उसे पूछा जाता है कि तब किसकी शादी की बात हो रही है, तो उसी पर वो चुप हो जाता है। सुदीप चुप हो जाता है, उससे बोला नहीं जा रहा था। सहारे के लिए उसने सुजीत और पूनम की ओर देखा। सुजीत ने तो संकोच से आंखें झुका ली, पर पूनम तो हमेशा से बोल रही है, झट बोल उठी, दीदी बड़े भैया का मतलब है कि अब आपकी सारी जिम्मेदारियां समाप्त हो गई है, अब आपको भी सेटल हो जाना चाहिए। अब यहाँ पे जब सुदीप नहीं बोल पाया कि हम तुम्हारी शादी के बारे में बात कर रहे हैं, तो वो सुजीत और पूनम की ओर देखता है कि तुम ही दोनों बोलो। तो सु, तो सु, तो सुजीत भी जो है वो भी घबरा जाता है, लेकिन पूनम तो बोल्ड थी, तो वो कह देती है, लेकिन डायरेक्टली नहीं कहती कि तुम्हारी शादी की बात हो रही है, वो बस इतना कहती है कि तुम्हें भी सेटल हो जाना चाहिए, मतलब एक हिंट के रूप में कहती है। But I am quite well settled, उनका मतलब है अब आपको भी शादी कर लेनी चाहिए। जब इस पर नीलम कहती है कि तुम लोग मुझे सेटल होने को कह रहे हो तो मैं तो ऑलरेडी सेटल्ड हूँ। नीलम एक टीचर थी तो उसी पर वो कहती कि मैं तो अच्छी खासी सेटल्ड हूँ। तो अब वह कह ही देती है पूनम, उनका मतलब है कि अब तुम्हें भी शादी कर लेनी चाहिए। पम्मी तुम पागल तो नहीं हो गई? नीलम ने बहन को बुरी तरह झपट दिया। उससे सचमुच गुस्सा आ रहा था। भला यह भी कोई बात हुई? सामने घर के दामाद बैठे हुए हैं, बहुएं बैठी हुई है, उनके सामने इस तरह की बचकानी बातें करनी चाहिए भला? यह तो अच्छा हुआ जो सुमित और नेहा चले गए हैं, नहीं तो वह नई लड़की अपने मन में क्या सोचती। छी। अब पूनम को नीलम डांट देती है कि तुम क्या पागल वागल हो गई हो। यहाँ पे या, यहाँ पे जो परिवार के संबंध, मतलब जो यहाँ पे परिवार का जो दामाद है वो बैठा हुआ है, परिवार की बहुएं बैठी हुई है, मतलब दूसरे परिवार के भी लोग यहाँ पे हैं, और तुम ऐसे में बोल दे रही हो कि मैं शादी कर लूँ, तो सबके सामने क्या ये बोलना चाहिए? और, और अच्छा हुआ कि सुमित नहीं है, नहीं तो उसकी नई, उसकी नई नवेली शादी हुई है तो उसकी बीवी क्या सोचती कि कहाँ आ गई हूँ मैं। अभी वह अपना शर्म से उबर भी नहीं पाई थी कि, कि नरेश बोल उठे, दीदी मम्मी ठीक कह रही है, यह सिर्फ उसके या बड़े भैया के मन की बात नहीं है, हम सबकी यही इच्छा है। इस घर के लिए आपने इतना कुछ किया है, एक तरह से अपनी पूरी ज़िंदगी ही होम कर दी है, इसलिए सब चाहते हैं कि अब आप भी इत्मीनान की, आराम की ज़िंदगी बसर करें। आप नहीं जानते कि अपनी गृहस्थी में रच बस जाने के बाद भी इन सबके मन में एक अपराध बोध पलता रहता है, एक कांटा सा हरदम चुभता रहता है। पम्मी तो पता नहीं कितनी बार कहती है कि काश दीदी का भी घर बस जाता तो मैं जी जाती। अब यहाँ पर पूनम को तो नीलम डांट देती है कि तुम कैसी बातें कर रही हो, पागल तो नहीं हो गई हो। लेकिन पूनम का जो पति नरेश रहते हैं वो उसकी बात को सपोर्ट करते हुए कहते हैं, वो नीलम को कहते हैं कि दीदी अब आपको भी शादी कर ही लेनी चाहिए, और ये सिर्फ पूनम का ही नहीं सोचना है, यह हम सभी का सोचना है। आपने अब इस परिवार के लिए इतना कुछ किया है, आपने अपनी पूरी ज़िंदगी स्वाहा कर दी इसके लिए, इसीलिए हम अब यह चाहते हैं कि आप भी अपनी खुशी के बारे में सोचें, आप भी एक सुख की ज़िंदगी बसर करें। आप, आप नहीं जानती कि इन लोगों का लाइफ सेटल्ड है, लेकिन फिर भी इनके अंदर में गिल्ट हमेशा ही रहता कि हम तो सेटल हो गए लेकिन हमारी दीदी अभी तक सेटल नहीं हो पाई। तो यही बात जो नरेश है वो उसे कहते हैं, मतलब नरेश भी समझाने की कोशिश करते हैं कि नीलम को अब शादी कर लेनी चाहिए, लेकिन अब नरेश जो था वो तो घर का दामाद था, तो पूनम की तरह उसको तो डांट नहीं सकते थे, बट उस पर भी नीलम कहती है अब घर के दामाद को तो डांटा डांटा तो नहीं जा सकता, इसलिए फीकी हंसी हंसकर नीलम ने कहा, मैं तुम लोगों की भावना समझती हूँ नरेश, पर घर बसाने का भी एक उम्र होती है। और यहाँ पे ऑल्दो तो सिंपल सा बात है कि नरेश को डांट नहीं सकते थे, तो उसे वो प्यार से समझा कर कहती है कि मैं तुम लोगों की भावना का तो सम्मान करती हूँ, लेकिन घर बसाने का भी कोई उम्र होता है। मेरी अब उम्र निकल गई है, अब क्या मेरी कोई शादी करने की उम्र है? होती क्यों नहीं, ज़रूर होती है, और आप अभी भी उस उम्र के दायरे में ही हैं। वो तो शुरू से आप सबकी गार्जियन बनी रही, इसलिए आपको अपने आप को बुजुर्ग समझने लगी है, नहीं तो 45 भला कोई उम्र होती है। आप चाहें तो अब भी आपके लिए दर्जनों प्रस्ताव आ सकते हैं। और इसी पर नरेश कहते हैं कि मैं मानता हूं कि शादी करने की कोई उम्र नहीं होती है, लेकिन आप अभी भी उसी उम्र के दायरे में हैं, बहुत ज़्यादा लेट नहीं हुआ है। आप तो हमेशा से लोगों की गार्जियन बनी रही, इसीलिए आप अपने आप को बूढ़ी समझती हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। अगर अभी भी आप शादी करने जाएं तो वहाँ पे आपके लिए लड़कों की लाइन लगी रहेगी, प्रस्ताव बहुत ज़्यादा रहेंगे। अब नीलम ने इस बात का कोई जवाब नहीं दिया। ऐसी बचकानी बातों का कोई जवाब भी क्या दे। उसने तो उसे महज मजाक समझा, पर वे लोग सचमुच दर्जन भर प्रस्ताव बटोर लाए थे। लगा कि छोटे की शादी का तो बहाना था, वे लोग शायद इसी अभियान के लिए इकट्ठा हुए थे। उन लोगों की गुपचुप खिचड़ी पकती रहती और उसे कानों कान खबर तक ना हुई। उसे तो तब पता चला जब एक लंबी चौड़ी लिस्ट उसे थमा दी गई। अब पूनम, अब अब नीलम इस पर कुछ रिएक्ट नहीं करती है, और कोई रिएक्ट करेगा भी कैसे? जब उसकी शादी की बात इस उम्र में सबके सामने में की जाएगी तो कोई रिएक्ट करेगा भी कैसे? लेकिन उसे यह लगता है कि ये लोग शायद मजाक कर रहे हैं, बाद में ठीक हो जाएगा, लेकिन यह मजाक था नहीं। ये लोग सचमुच बहुत सारे लोगों का प्रस्ताव लेकर आए थे, बहुत लोगों का रिश्ता ये लोग लेकर आए थे। और नीलम को यह समझ में ही नहीं आता है कि ये लोगों ने ये खिचड़ी पकाई तो पकाई कब, ये लोग इतना कुछ करते रहे और उसे कानों कान खबर नहीं हुआ। और उसे तो तब इस बार के बारे में पता चला जब एक लंबी चौड़ी लिस्ट, मतलब जब सचमुच उसके सामने में इतनी बड़ी लिस्ट दे दी गई तो उसे यह पता चला। मतलब नीलम को एक लिस्ट दे दी गई कि ये सारे अलग-अलग लड़के हैं जिनके साथ शादी हो सकती है, तो आप कंसीडर करके देखिए। फिर भी उसने इस बात को गंभीरता से नहीं नहीं लिया। केवल मनोरंजन के लिए वह पूरा ब्यौरा पढ़ गई। उसे हंसी भी आई थी और आश्चर्य भी हुआ था कि लोग कैसी कैसी विपरीत परिस्थितियों में भी शादी का शौक पालते हैं। अब ऑल्दो नीलम तो इसको मजाक के रूप में ही ले रही थी, लेकिन फिर भी उसने जो किताब था, मतलब जो वहाँ पे प्रस्ताव था, उसने सभी को पढ़ा और, और उसे हंसी भी आ रही थी कि कि और भी लोग हैं जो कि इस उम्र में शादी करना चाहते हैं। तो उसे इस बात को लेकर हँसी आ रही थी। तो उसे फुर्सत से विचार करने के लिए कहा गया था, पर सुदीप और सुषमा दूसरे ही दिन उसके कमरे में आ धमके। उन्हें शायद सबसे ज़्यादा जल्दी थी। कनाडा जाने से पहले वे सब कुछ तय करके जाना चाहते थे। उनके पीछे पीछे सुजीत भी आ पहुँचा। लगा कि दोनों भाई दल बाँध कर उस पर हमला करना चाहते हैं। अब उसको अच्छा खासा टाइम तो दे दिया गया था, लेकिन अगले ही दिन सुदीप और उसकी पत्नी सुषमा और सुजीत उसका छोटा भाई, वह दोनों उस रूम में आकर के उसे अलग अलग रिश्तों के बारे में पूछते हैं। थोड़ी देर इधर उधर की बातें होती रही, फिर सुदीप ने एकाएक पूछ लिया, दीदी तुम्हें वो लखनऊ वाला प्रपोजल कैसा लगा? अब थोड़ी देर तो इधर उधर की बातें होती रही, लेकिन अब शादी की बात फिर से होने लग गई। कौन सा? वो अवस्थी जी वाला? ना बाबा, शादी से के तुरंत बाद नानी बनने का अपना कोई इरादा नहीं है। अब यहाँ पे सुदीप जो है वो एक लखनऊ वाला रिश्ता लेकर आया था, तो उसी के बारे में वो नीलम से पूछता है, लेकिन नीलम कह देती है कि मुझे शादी के बाद इतनी जल्दी नानी बनना नहीं है। मतलब जिसकी शादी की बात आ रही थी उसका पहला से ही, उसके पास पहले से ही एक बेटी थी और शायद वह बेटी का भी जो बच्चा था वो होने वाला था, तो इसीलिए वह कहती है कि मैं शादी करने के बाद इतनी जल्दी नानी नहीं बनना चाहती हूँ। तो बरेली वालों को देख लेते हैं, सुषमा ने सुझाव दिया, उनके दो बेटे ही हैं शायद, वे भी अभी छोटे हैं। तो कहती है ठीक है, अगर आपको लखनऊ वाला पसंद नहीं है तो बरेली वाला देख लेते हैं, वहाँ पे भी उनके सिर्फ दो बेटे हैं। मतलब जैसे हमने लास्ट पैरा में लास्ट वाला जो हमारा स्टोरी था गौरी, उसमें जैसे हमने देखा था कि एक आदमी का जब बीवी की मौत हो जाती है तो उसके बाद भी वो बच्चों के लिए जैसे शादी करते हैं, तो वही चीज़ यहाँ पे भी था। तो उसी पर वह कहते हैं, उसी पर सुषमा कहती है कि ठीक है, लखनऊ वाले को एक बार भी देख लेते हैं, लखनऊ वाले को तो आपने नहीं देखा तो बरेली वाले को देख लेते हैं, उनके अभी भी छोटे छोटे, उनके तो बस छोटे बच्चे ही हैं और उन बेटों को भी वे हॉस्टल में रखने को तैयार हैं, सुदीप ने जानकारी दी। और सुदीप <clears throat> और भी कह देता है कि सिर्फ उनके बच्चे नहीं हैं, वो उन बच्चों को हॉस्टल में भी रखने के लिए रेडी है। मतलब ये सोचना कि बच्चों को टाइम देना होगा, अपने लिए टाइम नहीं रहेगा, ऐसा कोई बात नहीं है। वो जो लखनऊ वाली पार्टी है वो अपने बच्चों को हॉस्टल में दे देगी। इसी को कहते हैं हिपोक्रेसी। इधर तो यह प्रचारित करेंगे कि हम सिर्फ बच्चों की खातिर शादी कर रहे हैं और फिर उन्हीं बच्चों को हॉस्टल में ठूसने को भी तैयार हो जाएँगे। ऐसे दो मुँहे लोगों से मुझे सख्त नफरत है। और इसी पर वह कहते हैं, मतलब नीलम कहती है कि इसी को तो हिपोक्रेसी कहते हैं कि बच्चों के नाम पे शादी कर ली और जब शादी हो गई तो बच्चों को हॉस्टल भेज दिया और यहाँ पे बीवी के साथ मस्त ज़िंदगी गुजार रहे हैं। ऐसे लोग मुझे पसंद नहीं है। यहाँ पे जो बरेली वाला प्रपोजल था उसके बारे में नीलम यह बातें कहती है। जाने दो बरेली वालों को गोली मारो, सु, सुजीत बोला, मुझे तो नरेश के जीजा जी वाला प्रस्ताव बहुत अच्छा लगा है। एक तो महाशय डिप्टी कलेक्टर हैं, दूसरे थोड़ा बहुत लिखने पढ़ने का शौक भी रखते हैं। He will be a perfect companion. अब यहाँ पे सुजीत भी अपनी बात क्यों छोड़े, वो भी बोल देता है कि ठीक है छोड़ो बरेली वालों को, लखनऊ वालों को, पूनम का जो जीजा जी, सॉरी पूनम का जो जीजा जी, सॉरी नरेश के जीजा जी के बारे में बोलो, मतलब नरेश का कोई सगी संबंधी था तो वह भी अपना प्रस्ताव लेकर आया था, तो उसके बारे में सुजीत कहता है कि वह तो एक तो वो लोग डिप्टी कलेक्टर हैं और ऊपर से उनके पास थोड़ा बहुत पढ़ने लिखने का शौक भी रखते हैं, मतलब मतलब वो उसके बारे में बोलता है कि वो सबसे बेस्ट रहेगा आपके लिए। तो उसके बारे में बोलता है उन्हीं की बात कर रहे हो ना जिनकी लक, जिनकी लड़की ने आत्महत्या की धमकी दी, अरे क्यों मेरे सिर हत्या थोपना चाहते हो। तो जब वह नरेश के सगी संबंधी के बारे में यहाँ पे बात होती है तो वहाँ पर नीलम कहती है कि तुम उन्हीं के बारे में बात कर रहे हो ना जिनकी बेटी ने आत्महत्या करने की धमकी दी थी। अरे भाई उनसे शादी करूंगी, अगर उनकी बेटी सचमुच आत्महत्या कर लेगी तो फिर मेरे ऊपर में हत्या का पाप चढ़ जाएगा, क्यों मेरे ऊपर तुम हत्या थोपना चाहते हो। अरे इन धमकियों से कुछ नहीं होता दीदी, पम्मी की सास ने भी तो कहा था कि अगर ये शादी हुई तो मैं मिट्टी का तेल छिड़क लूंगी, पर क्या हुआ, कुछ नहीं, दो चार साल मुंह फुलाए रही, अब सब ठीक चल रहा है। तो इसी पर सुजीत फिर से कहता है कि धमकी से क्या होता है, धमकी तो उसने वैसे ही दे दी होगी। पम्मी के शादी के समय में भी पम्मी की जो सासू थी वह यही बोल रही थी कि अगर नरेश और पूनम की शादी हुई तो वो मिट्टी का तेल छिड़क के जल जाएंगी, लेकिन दो चार साल तो हो गए हैं, मतलब दो चार साल तक तो उन्होंने मुंह फुला कर रखा, लेकिन अब तो सब कुछ ठीक है। मतलब धमकी तो लोग ऐसे ही दे देते हैं, मतलब वो लोग सिंपली चाहते थे कि किसी भी तरीके से नीलम शादी के लिए मान जाए, मेन बात यही था। जीतू किसी दिन फुर्सत मिले तो पम्मी से पूछना ये दो चार साल उसने कैसे काटे हैं। एक तो वह शुरू से ही दिलेर है, फिर प्यार का जोश भी था, इसलिए सब कुछ हंसते हंसते झेल गई। वैसे भी कच्ची उम्र में सहना आसान होता है, पर इस उम्र में इतना तनाव मैं नहीं झेल पाऊंगी। अब जब सु, अब जब सुजीत कहता है कि पम्मी की जो सासू माँ थी वो उसने भी तो नाटक किया, लेकिन अब ठीक है, तो उसी पर नीलम कहती है कि तू तो बस ऊपर ऊपर की बात बता रहा है, अंदर की बात भी तो बता कि कैसे पूनम ने ये सारे साल गुजारे हैं। वो तो थोड़ी बोल्ड कैरेक्टर की है इसलिए उसने गुजार लिए, और कच्ची उम्र में, कम उम्र में उसके साथ इतना कुछ हुआ इसलिए उसने इतना सब कुछ सह लिया। लेकिन मेरी तो अब उम्र हो चुकी है, मैं इस उम्र में इतना टेंशन कि मेरी सासू मुझे लेकर नहीं मान रही है, मैं इसे नहीं झेल पाऊंगी। 20 साल की उम्र से मैदान में खड़ी हूँ, परिस्थितियों से लड़ते लड़ते तंग आ गई हूँ, थककर चूर हो गई हूँ। अब जाकर थोड़ा सुस्ताने का की मोहलत मिली है, मैं इस मोहलत को भरपूर एंजॉय करना चाहती हूँ। यह मत समझना कि मैं तुम्हारी भावनाओं को समझती नहीं हूँ, समझती भी हूँ और कद्र भी करती हूँ, पर मेरे इतनी सोच विचार करने की सचमुच ज़रूरत नहीं है। अब मैं सिर्फ शांति चाहती हूँ, शांति और आराम, बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं। Thanks all the same. अब यहाँ पे नीलम उसे साफ साफ कह देती है कि मैंने 20 साल से मैं अभी तक खट रही हूँ और मैं खटते खटते एकदम थक गई हूँ, चकनाचूर हो गई हूँ और मैं बस अभी आराम करना चाहती हूँ। मुझे अभी आराम करने का मौका मिला है तो मैं बस अब आराम करके ज़िंदगी जीना चाहती हूँ। इतने दिनों तक तो मैंने सिर्फ दुख और कष्ट में ज़िंदगी झेला है, अब मैं चाहती हूँ कि थोड़ा सा आराम करके थोड़ा सा जो ज़िंदगी है उसे एंजॉय भी कर लिया जाए। मैं तुम लोगों का भावना जो है उसको मैं सम्मान करती हूँ, लेकिन तुम लोगों को इतना मेरे बारे में सोचने की ज़रूरत नहीं है। यही ठीक रहेगा कि मेरे बारे में तुम लोग उतना मत सोचो, बस मुझे शांति और आराम चाहिए, इसके सिवा और कुछ नहीं चाहिए। तो यह बात जब वो तीनों से कहती हैं, सुदीप और उसकी पत्नी और सुजीत से, तो वह तीनों वहाँ से अपना मुंह लिए मुंह लिए उठ गए, मतलब वो दोनों वहाँ से मुंह फुलाकर चले जाते हैं, रुष्ट होकर चले जाते हैं। कमरे से बाहर दो चार कदम ही गए होंगे कि सुषमा बोल पड़ी, मुझे मालूम था वे मना कर देंगे। इतने दिनों तक इस घर में बॉसिंग करती रही है, ससुराल में धौंस डपट सहना उनके बस का थोड़ी है। और जब वो तीनों थोड़े ही बाहर गए हुए थे तो उसी पर सुदीप की पत्नी सुषमा कहती है कि मुझे तो पता था कि वह अब भी मना कर देगी, इतने सालों से वह बॉसिंग, बॉसिंग मतलब दोनों दूसरों के ऊपर में शासन करना, दूसरों को ऑर्डर देना, उन्होंने यही सब इतने सालों तक किया है। तो ऐसी औरत कैसे करके सासू का या फिर ससुराल में किसी का धौस सह पाएगी। क्या बात करती हो भाभी, अब इस उम्र में उनसे धौस डपट कौन करेगा। क्यों, औरों की नहीं, औरों का ना सही, पति की तो सहनी पड़ेगी, उसकी जी हुजूरी तो करनी पड़ेगी। और जब सुजीत अपनी भाभी से कहता है कि क्या बात कर रही हो, अब इस उम्र में कौन धौंस डपट, मतलब इस उम्र में उन्हें कौन ससुराल में परेशान करेगा। तो उसी पर सुषमा कहती है कि हो सकता है कि बाहर वाले परेशान ना करें, लेकिन पति तो करेगा ही, पति की परेशानी तो झेलनी ही होगी। तो यह सब बातें जो है वहाँ पे हो रही थी नीलम को लेकर।
तो अनचाही ही सारी बातें नीलम के कानों से टकरा गई। उसने सोचा सस, स, सुषमा ठीक ही कह रही है, इतने दिनों तक इस घर में एक छत्र शासन करने के बाद अब वह किसी का शासन स्वीकार नहीं कर पाएगी। शादी के इस पहलू पर तो उसने सोचा ही नहीं था। अच्छा ही हुआ जो यह किस्सा शुरू होने से पहले ही उसने ख़त्म कर दिया। और जब वह यह सब बातें नीलम सुन लेती है तो वह पहले तो उसे थोड़ा अजीब लगता, लेकिन बाद में वह इस बात को समझ जाती है कि सुषमा ठीक ही तो कह रही है। मैंने इतने सालों से मैंने सिर्फ मैंने ही सिर्फ लोगों को ऑर्डर दिया है, किसी ने मुझे ऑर्डर नहीं दिया है। तो ऐसे में कोई अगर मुझे ऑर्डर देगा तो मैं जाहिर सी बात है उसे सह नहीं पाऊँगी। मैंने तो कभी इस बारे में सोचा ही नहीं कि अगर मैं अभी शादी भी कर लेती हूँ तो आगे के तरफ से जो से जो दौड़ धसट होगा, क्या मैं उसे सह पाऊंगी या फिर नहीं सह पाऊंगी। पर कहाँ 24 घंटे भी नहीं बीते और पूनम ने उसे घेर लिया। पूनम भी जो है उससे बात करने लग जाती है। उसने तो प्रस्तावना में समय भी नहीं बर्बाद किया, सीधे ही शुरू हो गई, भैया भाभी बता रहे थे तुमने शादी से साफ इनकार कर दिया। अब पूनम जाके उससे कहती है कि भैया भाभी बोल रहे थे कि तुमने शादी से मना कर दिया। तो और क्या करती है, तुम लोगों को पागलपन का दौरा पड़ा है तो क्या हुआ, मेरा तो दिमाग अभी साबुत है। और इसी पर कहती है कि और मैं क्या करती, तुम लोगों को पागलपन लगा हुआ है ना, लेकिन मेरा दिमाग तो अभी ठीक है। पम्मी कुछ क्षण चुप रही, फिर धीरे से बोली, तुम हमेशा अपने ही ढंग से सोचती हो, कभी औरों की दृष्टि से भी सोचा करो। क्या मतलब? अब यहाँ पे पूनम एक बहुत बड़ी बात कहती है, तुम नहीं जानते इन लोगों के मन पर, खासकर सुजीत और अलका के मन पर कैसा भार सा बना रहता है। अलका कहती है, हम तो ज़िंदगी को कभी ठीक से एंजॉय नहीं कर पाते, एक अनब्याही ननद का साया हमेशा हमारी खुशियों पर मंडराता रहता है। अब पूनम जो थी वो एक ओपन माइंडेड थी और वह सब कुछ जानती थी कि ये लोग जो शादी का नाटक कर रहे हैं वह नीलम की खुशी के लिए नहीं, अपनी खुशी के लिए है। वो लोग बस यही चाहते थे कि नीलम जल्दी से शादी करके अपने ससुराल चल जाए और यहाँ का जो कारभार है वो उनके हाथ में आ जाए। तो पूनम अब एक बहुत इंपॉर्टेंट बात कहती है कि ये जितने भी लोग हैं, जो भी भाई है, उनका मेन एम बस यही है कि तुम जल्दी से शादी करो और घर छोड़ के जाओ, ताकि ये लोग घर में अपना हक जमा सके। सबसे ज़्यादा तो सु, तो सुजीत और अलका को है, क्योंकि सुदीप और सुषमा तो बाहर कनाडा में रहते हैं तो उन्हें उतना फ़र्क नहीं पड़ता है। और सु, सुमित और नेहा का तो अभी अभी शादी हुआ है, तो आगे देखो क्या होता है। लेकिन सबसे ज़्यादा सुजीत और अलका को ही इस बात को लेकर है। वो लोग यही कहते रहते हैं कि हमारे ऊपर में हमेशा एक बोझ रहता है, हम कभी भी लाइफ को ठीक से एंजॉय नहीं कर पाते हैं। एक अनब्याही ननद, ननद का मतलब होता है, आप लोग समझते होंगे कि होंगे कि ननद क्या होता है। तो एक अनब्याही ननद का भार हमेशा हमारे सर पे रहता है, हमारी खुशियाँ हमेशा उन्होंने ही ले रखी है।
सो सैड, नीलम ने हंसकर कहा, भाई अपनी अलका रानी को समझा देना कि मेरे लिए इतना परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मैंने ज़िंदगी की किताब से वे पेज बहुत पहले फाड़ कर फेंक दिए थे जिन पर शादी की इबारत लिखी हुई थी। और अब नीलम हंस कर कहती है कि तुम्हारी जो अलका भाभी यह सब कह रही है ना, तो उसे कह दो कि उसे मेरे को लेकर इतना टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। मतलब अलका जो सोच रही थी कि नीलम के कारण उसकी सारी खुशियाँ मारी जाती है, तो उस पर नीलम थोड़ा सा बोल्ड आंसर देती है कि अपनी अलका भाभी को कह देना कि उसके मेरे बारे में उतना सोचने की ज़रूरत नहीं है। मैंने तो अपने जीवन से शादी को दूर दूर तक उखाड़ कर फेंक दिया है, मैं शादी के बारे में अब सोचूंगी भी नहीं। मैंने तो वो पेज फाड़ कर फेंक दिए हैं जिसमें शादी के बारे में लिखा हुआ था। मतलब हो सकता है कि नीलम किसी को चाहती थी, लेकिन अपना परिवार के बोझ और भी बहुत सारे सामाजिक कारणों की वजह से उनकी शादी ठीक समय पर नहीं हो पाई। इसीलिए वह कहती है कि मैंने अपने जीवन से वो प्रेम का जो पन्ना होता है मैंने उसे फाड़ कर फेंक दिया है। दीदी क्या वे पेज फिर से जोड़े नहीं जा सकते? अब यहाँ पर पूनम कहती है कि क्या वो पेज जो है वो फिर से तुम जोड़ नहीं सकती हो? अम्मी तुम नहीं जानती अरमानों को दफन करना कितना असहनीय होता है, उन्हें आपस जिलाना तो शायद और भी पीड़ा देगा। और मुझे डर है कि अगर मुझे मजबूर किया गया तो मैं सपनों के टूटे हुए सिरे को वहीं से उठाना चाहूँगी जहां छोड़ा था। मतलब यहाँ पे वो अपनी पुरानी प्रेम कहानी के बारे में बता रही है कि अरमानों को दफन करना कितना असहनीय होता है। मतलब अपने अंदर में जो चाहते होती है उनको दफन कर देना किसी दूसरे की खुशी के लिए वह कितना मुश्किल होता है, यह पूनम नहीं जानती है। और उन्हें वापस जिलाना तो और भी मुश्किल होगा, मतलब फिर से उन्हें जलाना, फिर से उन्हें राजी करना, फिर से उस फीलिंग्स को लाना, वो और भी मुश्किल होता है। और नीलम को यह डर था कि अगर फिर से वैसा कुछ किया गया, फिर से अगर उसने उसी रास्ते, मतलब फिर से अगर वह प्रेम के रास्ते पे गई तो जो पहले हुआ था वही यहाँ पे होगा, मतलब वो वहीं से शुरू करेगी जहाँ से उसने छोड़ा था। मतलब उसके साथ कोई पुरानी प्रेम कहानी है जिसके बारे में यहाँ पे बोला गया है। मैं समझी नहीं दीदी। अम्मी मेरी उम्र चाहे जो भी रही हो, मेरे सपने अभी भी किशोर हैं। मेरे भाई लोग जैसे एंटीक पीसेस मेरे सामने परोस रहे हैं, इनसे उनसे इनका कोई मेल नहीं है। मतलब यहाँ पे पूनम जब कहती है कि मुझे समझ में नहीं आ रहा है, तो उसी पर नीलम कहती है कि मेरी उम्र बहुत ज़्यादा हो गई है, लेकिन मेरे सपने अभी भी किशोर हैं। मतलब अभी भी वह किसी को चाहती है। और मेरे भाई लोग, मतलब उसके भाई जैसे जैसे पीसेस उसके सामने में रख रहे थे, एंटीक पीसेस, वो सब उसके सामने में फेल है। मतलब वो शायद किसी को चाहती थी, ऐसा कुछ हो सकता है।
तो इसीलिए वह कहती है कि मैं जिसके बारे में सोचती हूँ उसका कोई तोल ही नहीं है इन सभी के सामने। ये लोग जैसे जैसे मेरे सामने में ऑफर्स लेके आए हैं वह कुछ भी नहीं है उसके सामने। दीदी ट्राई टू बी प्रैक्टिकल, अगर तुम्हारी समय से शादी हो गई होती तो हमारे जीजा जी भी आज उम्र के इस दौर में होते। और पूनम को कुछ खास समझ में नहीं आता है तो इसी पर कहती है कि अगर जीजा जी के साथ तुम्हारी शादी हो भी गई, मतलब अगर तुम्हारी शादी ठीक समय पर हो भी गई होती तो जीजा जी आज हमारे, जीजा जी भी आज तुम्हारे उम्र के ही होते। मतलब यहाँ पे अभी भी वह उसे कह रही है कि जो देर है वो बहुत ज़्यादा नहीं हुई, अगर तुम चाहो तुम अभी भी शादी कर सकती हो। समय से समय से शादी नहीं हुई, यही तो परेशानी है पम्मी। पति पत्नी साथ साथ बुढ़ाते हैं तो कोई फर्क नहीं पड़ता। उस लंबी यात्रा में इतनी सारी चीज़ें ज़िंदगी से जुड़ जाती है कि उम्र का एहसास पीछे छूट जाता है। और जब मतलब जब उसे पूनम कहती है कि तुम्हारी शादी देरी से हुई, नहीं तो आज जीजा जी भी तुम्हारी उम्र के होते, तो उसी पर नीलम कहती है कि देर से शादी हुई यही तो परेशानी है, पति पत्नी साथ बुढ़ाते हैं तो कोई फर्क नहीं पड़ता। उस लंबी यात्रा में इतनी सारी चीज़ें ज़िंदगी से जुड़ जाती है कि उम्र का एहसास पीछे छूट जाता है। तुम्हारी बातें तो मेरी समझ से बाहर होती जा रही है। और नीलम की यह बातें पूनम को समझ में नहीं आ रही थी, तो समझने की कोई ज़रूरत भी नहीं है, इसे एक मजाक समझकर भूल जाओ। मैंने भी तुम्हारे प्रस्तावों को मजाक से ज़्यादा कुछ नहीं समझा। दरअसल अब शादी की बात ही मन से उतर गई है। तुम लोगों ने यह विचार फिर से जगा दिया है तो सोचूंगी, कोई सही आदमी मिला तो बता भी दूंगी, पर अब इस उम्र में कोई रिश्ता ज़बरदस्ती नहीं ओढ़ सकती है, सॉरी। और यहाँ पे नीलम कह देती है कि तुझे अगर मेरी बातें समझ में नहीं आती है तो मत समझ, इसे एक मजाक के रूप में ही ले। मैंने भी तुम्हारे प्रस्तावों को मजाक में ही लेकर के रखा है, तो तुम भी मेरी बातों को मजाक में ही लो। क्योंकि मेन बात यही है कि अब मैं शादी को बहुत पीछे छोड़ चुकी हूँ, अब मैं शादी के बारे में सोचती भी नहीं हूँ। मैंने अपने मन से शादी के विचार को उतार दिया है। तुम लोगों ने जो फिर से मेरे मन में शादी का उमंग, फिर से जो विचार शादी के बारे में डाला है, तो हाँ मैं तुम लोगों का जो फीलिंग्स है उसको सम्मान करती हूँ। और मैं अगर मुझे कोई सही आदमी मिलता है तो मैं बताऊंगी भी ज़रूर, लेकिन अब अब ये जो अलग-अलग प्रस्ताव तुम लोग ला रहे हो इसे लाना बंद कर दो। मतलब वो जो तीनों जो मिल करके नीलम को बार-बार शादी को लेकर बोल रहे थे, नीलम चाहती थी कि अब वह रोक दिया जाए। एक बात और थी दीदी, अब क्या रह गया? अब ये एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। तुमने इस घर को लाख अपने खून से सींचा हो, पर यह घर कभी तुम्हारा अपना नहीं हो सकता, तुम हमेशा यहाँ आउटसाइडर ही रहोगी। और ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो कि पूनम नीलम को कहती है कि तुमने इस परिवार के लिए कितना कुछ किया, लेकिन उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता है। तुम हमेशा इस परिवार के लिए एक बाहरी आदमी ही रहोगे, तुम हमेशा एक आउटसाइडर ही रहोगी इस परिवार के लिए। क्या बात करती हो, मैं सच कह रही हूँ। अभी तो तुम्हारे पास अपनी नौकरी है इसलिए कोई फर्क नहीं पड़ता, पर कल को जब रिटायर हो जाओगी तो तुम्हारी हैसियत इस घर में एक फालतू सामान की सी रह जाएगी, तब तुम्हें मेरी बात याद आएगी। और जब पूनम एक बहुत कठोर शब्द नीलम से कहती है तो उसी पर नीलम मतलब थोड़ा सा वो चिढ़ जाती है और वो कहती है कि तुम क्या बातें कर रही हो। लेकिन उसी पर पूनम समझाते हुए कहती है कि मैं सच ही बता रही हूँ, अभी तो तुम सेटल्ड हो, अभी तुम्हारे पास नौकरी है, अभी तुम्हारे पास पैसे हैं, इसलिए तुम सब कुछ कर पा रही हो, लेकिन जब तुम रिटायर हो जाओगी तो तुम्हारा क्या हालत इस घर में होगा मैं वो अभी से सोच सकती हूँ। तुम जब रिटायर कर जाओगी तो तुम इस घर में एक फालतू का जो सामान होता है तुम उसी को ले, तुम उसी के जैसे इस घर में पड़ी रह जाओगी। तो ये यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बोली जाती है, क्योंकि ये जो बात है इस बात को लेकर हम आगे भी एक चीज़ पढ़ने वाले हैं। नीलम कहने को कोई, नीलम कहने को हुई कि जिस दिन ऐसा होगा मैं तुम्हारे यहाँ चली जाऊंगी, पर नहीं कहा। पर प्रस्ताव तो पूनम को खुद देना चाहिए था, नहीं दिया तो बुरा भी लगा, पर चुप लगा गई। अब इससे कि क्या कहे, वह बेचारी तो खुद ससुराल के आतंक से त्रस्त है। कहना होगा तो सुदीप से कहेगी, खुद तो इंजीनियर बनते ही शादी कर ली और विदेश चला गया, दोबारा पलट कर भी नहीं देखा। तबका गया अब आया है, वहाँ बैठकर दीदी का ख्याल नहीं आया। अब जब सारी जिम्मेदारियां खत्म हो गई है तो दीदी की शादी का शौक सवार हुआ है। अब जब पूनम मुझसे कहती है कि जब तुम्हारी, जब तुम रिटायर हो जाओगी तो तुम्हारी हालत एक सामान के जैसी ही रह जाएगी, तो उसी पर नीलम को ये मन होता है कि वह उससे कहे कि अगर कभी ऐसा होता है तो मैं तेरे पास आ जाऊंगी, लेकिन वह ऐसा कहती नहीं है, क्यों, क्योंकि वह जानती थी कि जो पूनम है वह अपने घर में कैसी हालत में रहती है। पूनम का भी अपने घर में कोई अच्छा हालत नहीं है, तो इसीलिए वो उससे कुछ कहती नहीं है। लेकिन लेखक यहाँ पे और कहते हैं कि भले ही नीलम ने यह बात ना कही हो कि मैं तेरे घर पे आ जाऊंगी, लेकिन पूनम को यह बात कहनी चाहिए थी कि ठीक है दीदी, अगर तेरे साथ कभी भी कुछ होता है तो तू मेरे पास आ जाना। लेकिन बाद में लेखक यह भी कह देती है, लेखिका सॉरी लेखिका यह भी कह देती है कि पूनम जैसी स्थिति में रहती थी वैसे में ना नीलम को उससे पूछना चाहिए था, और अगर पूनम ने कुछ कहा भी नहीं वैसा तो इसमें भी कोई बात नहीं है। फिर वह सुदीप और सुषमा के बारे में बात करती है कि ये दोनों भी जो इतने, इन दोनों का भी कुछ है नहीं, खुद तो इंजीनियर बन के शादी कर ली और विदेश चला गया, उसके बाद तो कभी वापस ही नहीं आया। जो उस समय गया था वह अब आया हुआ है, और अब तक क्या उसे दीदी का ख्याल नहीं है। मतलब यहाँ पे जो लेखिका है वह भी अपने कंट्रीब्यूशन, अपने कमेंट्स जो हैं वो इनके ऊपर में दे रही है। वह सुदीप और सुषमा को भी कोस रही है कि खुद तो सेटल हो गए लेकिन दीदी के बारे में नहीं सोचे। अब जब सब कुछ हो गया है तो इन लोगों को दीदी की शादी कराने का बहुत सर पे चढ़ा हुआ है। लेकिन सुदीप से भी वह कुछ नहीं कहेगी। अपने भाई बहनों पर उसकी अपार ममता है। शिकायत कभी अगर थी तो वह अम्मा से थी। माँ होकर भी उन्होंने बहुत पक्षपात किया। कमाने का भार बड़ी बेटी के कंधे पर डालकर वे बाकी बच्चों का लालन पालन करती रही। उम्र नीलम की मुट्ठी में से रेत की तरह फिसलती रही और अम्मा जानकर अनजान बनी रही। और लेखिका यह भी कहती है कि नीलम अगर चाहेगी भी तो सुदीप को कुछ नहीं कहेगी, उसे अपने भाई बहन पर अटूट प्रेम है। अगर उसे कुछ शिकायत है भी तो वह अपनी माँ से है, क्योंकि उसकी माँ ने पक्षपात बहुत किया। जब कमाने का भार हुआ तो सारा बेटी के कंधे पर डाल दिया, वे बाकी बच्चों का लाल, लालन पालन करती रही। मतलब नीलम के पिता का देहांत जो है वो तो बहुत जल्दी हो गया था, तो इसीलिए नीलम ने घर का सारा कारभार संभाला और बच्चों का जो भी कारभार था, मतलब बच्चों का लालन पालन, वह सब नीलम की माँ ने किया। तो नीलम के का यही हालत रह गया था कि छोटी उम्र से भी उसके साथ पक्षपात हुआ, हमेशा उसी के ऊपर में सारा काम भार थमाया गया। लेकिन ये एक मतलब इसमें और, और कर भी क्या सकते हैं, ये ये यहाँ पे ले, लेखिका का जो कहना है वो सब यहाँ पे बोला गया है। तो इसमें कुछ खास कर भी नहीं सकते थे, क्योंकि और करेंगे भी तो क्या करेंगे। नीलम ही सबसे बड़ी बहन थी, तो उसी के ऊपर में जाहिर सी बात है वो सब कुछ आना था। और लेखिका यह भी कहती है कि नीलम की उम्र जो है वह उसकी मुट्ठी से रेत की तरफ फिसलती रही, लेकिन अम्मा इस बात को लेकर अनजान बनी रही। मतलब अम्मा ने कभी यह देखा ही नहीं कि नीलम की भी उम्र बीती जा रही है, इसकी भी शादी, इसका भी घर परिवार होना चाहिए। वो हमेशा नीलम से पक्षपात ही करती रही।
पिता की आकस्मिक मृत्यु के बाद जब उसने घर की बागडोर संभाली थी, तब यह नहीं सोचा था कि अब यही उसकी नियति होगी। मन में एक क्षीण आशा थी कि कल को भाई जब किसी लायक हो जाएंगे तो वह अपनी जिंदगी जी सकेगी, पर वह आशा दुराशा ही साबित हुई। और यहाँ पे लेखिका अलग अलग बातें कहती है कि जब नीलम के पिता का देहांत हो गया था तो नीलम ने घर का कारभार संभाला था, लेकिन नीलम यह बात कभी नहीं जानती थी कि यह जो कारभार उसने अपने ऊपर में लेकर के रखा हुआ है, यही उसकी नियति, यही उसकी किस्मत बन जाएगी। मन में एक क्षीण आशा थी कि कल को भाई जब किसी लायक हो जाएंगे तो वह अपनी जिंदगी जी सकेगी, पर वह आशा दुराशा रह गई। और नीलम को शायद ये आशा थी कि बाद में चलकर जब भाई बहन हो सकता है कि उसे संभालेंगे, लेकिन ऐसा कभी नहीं हुआ। दीपू को इंजीनियर होते ही उसके लिए रिश्ते आने लगे। अम्मा एकाएक बहू का चेहरा देखने को व्यग्र हो उठी। शादी के बाद जब दीपू के साले ने उसे कनाडा बुला लिया तो उससे ज़्यादा खुशी अम्मा को हुई। घर में एक अनब्याही लड़की बैठी है और उसकी शादी बेहद ज़रूरी है, इस तथ्य से अम्मा ने जैसे आंखें ही मूंद ली थी। और जहाँ पे सुदीप की जब सुदीप ने जब इंजीनियरिंग कर ली तो उसके लिए अलग अलग रिश्ते आने लगे। तो बहू का मुंह देखने के लिए तो अम्मा बहुत उत्सुक थी, लेकिन घर में जो उसकी एक अनब्याही बेटी है उसके बारे में वह कुछ सोचती ही नहीं थी। जब सुदीप को कनाडा में उसके साले ने बुला लिया, मतलब जब सुदीप विदेश में जाकर रहने लगा, तो इस बात को लेकर जितनी खुशी सुदीप को नहीं हुई उससे ज़्यादा खुशी अम्मा को हुई थी। तो यहीं पे अम्मा का जो व्यवहार जो कि नीलम के प्रति कुछ और था और बाकी बच्चों के प्रति कुछ और था, उसको दिखाया गया है। अगर वे जानती कि बेटे को हमेशा के लिए विदा कर रही हैं तो शायद अम्मा इतनी उत्साहित ना होती। अपने अंतिम दिनों में वह बेटे को देखने के लिए तरस गई थी। चित्रों से अब उनका मन नहीं भरता था, पर नीलम की हर चिट्ठी का जवाब यही होता था कि दीदी इतनी जल्दी इतने सारे रुपए का जुगाड़ करना बहुत कठिन है और मैं बार बार सुषमा के भाई के आगे हाथ फैलाना नहीं चाहता। बेचारी अम्मा मरने के बाद भी उनके बड़े बेटे का कंधा नसीब हुआ ना दर्पण। उन दिनों प्रिया होने वाली थी और सुदीप का वहाँ होना बेहद ज़रूरी था। और फिर एक बार इमरजेंसी बीत गई तो उसका आना टलता ही चला गया।
अब यहाँ पे अम्मा के बारे में और भी बातें बोली गई है कि अगर अम्मा को यह पता होता कि सुदीप एक बार अगर कनाडा चला जाएगा तो उसके बाद कभी भी वापस नहीं आएगा तो शायद अम्मा उतनी खुश नहीं होती। मतलब अम्मा को जो खुशी थी कि मेरा बेटा अब कनाडा जाएगा, वहाँ पे कमाएगा तो इतनी खुशी जो उन्हें थी शायद वह उस समय नहीं होती जब उन्हें यह पता चलता कि सुदीप हमेशा के लिए बाहर जा रहा है। और जब अम्मा का अंतिम समय चल रहा था तो शायद अम्मा सबसे ज़्यादा सुदीप को मानती थी और वो सुदीप को देखना भी चाहती थी। लेकिन नीलम जब भी उससे चिट्ठी लिखती कि अम्मा की तबीयत बहुत ख़राब है तो वो वहाँ पे अम्मा के इलाज के लिए पैसे मांगती थी, लेकिन सुदीप बात को टाल दिया करता था। सुदीप कहता था कि आ, कि इतनी जल्दी इतने सारे पैसे मैं नहीं जुगाड़ कर पाऊंगा और बार बार सुषमा के भाई से यह पैसे मांगना भी ठीक नहीं लगता है। और अम्मा का यहाँ पे जो असीम प्रेम था वह वह अंत में उन्हें बिल्कुल भी नसीब नहीं हुआ। अम्मा को सुदीप का कंधा भी ना नसीब हुआ और ना तर्पण। मतलब मरने के बाद भी जो कर्मकांड बेटे के द्वारा माँ का किया जाता है वह भी अम्मा को सुदीप के हाथों नसीब नहीं हुआ। उसी दिनों में प्रिया होने वाली थी और सुदीप कहा वहाँ होना बेहद ज़रूरी था और इसी बीच में प्रिया मतलब सुदीप की जो बेटी थी वह होने वाली थी, तो इसीलिए सुदीप का रहना वहाँ पे ज़रूरी था। लेकिन जब इमरजेंसी, ये जो कहानी थी, यह यह जो नेशनल इमरजेंसी जब इंदिरा गांधी के समय में लगाई गई थी तो उस समय ये लिखी गई थी। लेकिन जब सुदीप का बच्चा हो भी गया तो उसके बाद भी वह कभी भी वापस नहीं आया। मतलब यहाँ पे एक मतलब एक संदेश है जो कि लेखिका हमें देना चाहती है कि सुदीप को अम्मा इतना प्रेम करती थी, लेकिन सुदीप ने सिर्फ अपने बारे में सोचा। एक बार वो कनाडा सेटल हो गया तो उसने अपनी माँ को उतना ज़्यादा माँ के बारे में केयर नहीं किया। लेकिन उसके विपरीत जहाँ पे नीलम थी जिसने अपनी पूरी जीवन अपने परिवार के लिए लगाया, अपनी माँ की अंतिम समय में सेवा की, तो उसके प्रति अम्मा का कोई उतना खास जो बोले कि अगर खास प्रेम अगर बोले तो वो नहीं था। अब सुजीत के बारे में बोला गया है। सुजीत बीकॉम करके बैंक में लग गया था, पर उसका सामर्थ्य इतना नहीं था कि वह पूनम की शादी भी कराता और सुमित की मेडिकल की पढ़ाई का खर्च भी उठाता, इसलिए नीलम को मोर्चे पर डटे रहना पड़ा। पूनम की शादी का तो अच्छा खासा नाटक नाटक ही हो गया था। बड़ी कठिनाई से उन लोगों का मुंह बंद किया जा सका। फिर अच्छी सी लड़की देखकर उसने सुजीत की शादी भी कर दी। पूनम के जाने के बाद घर एकदम सूना हो गया था। अलका ने आकर उस सूनेपन को भर दिया। सुमित की शादी के लिए उसे सिर नहीं खपाना पड़ा, उसने खुद ही तय कर ली थी। घर की यह आखिरी शादी भी बड़ी धूमधाम से संपन्न हुई। अपने सारे कर्तव्यों से निवृत्त होकर इतनी खुश थी नीलम, पर इस बेवक्त की शहनाई ने सब गुड़ गोबर कर दिया था। और यहाँ पे फिर से नीलम के बारे में लेखिका यह कहती है कि सुजीत जब बीकॉम पढ़ लिया था तो बीकॉम पढ़ने के बाद वह बैंक में नौकरी करता था, लेकिन तब भी उसका सैलरी इतना नहीं था कि वह पूनम की शादी, क्योंकि गांव घर में जब इतने भाई बहन हैं तो कमाई जो है वह भी शादी के पीछे ही खर्च होगी। तो सुजीत ऑल्दो बीकॉम करके बैंक में नौकरी करता था, लेकिन अभी भी उसके अंदर में इतना समर्थ नहीं था कि वह नीलम सॉरी वह पूनम की शादी भी करवा दे और साथ में सुमित मतलब जो उसका छोटा भाई पढ़ रहा था उसकी पढ़ाई का भी वह खर्चा उठा सके। तो यह खर्चा भी नीलम नहीं उठाया। फिर पूनम का शादी में दहेज को लेकर काफ़ी इधर उधर हुआ, लेकिन उसको भी बड़ी कठिनाई से उन लोगों का मुंह बंद करने का मतलब होता है कि बड़ी कठिनाई से उन लोगों को मनाया गया कि हम इतना दहेज देंगे। फिर उसके बाद सुजीत की भी शादी हो गई, फिर सुमित की भी शादी हो गई, तो इतना कुछ होता रहा। तो जब इतना कुछ हो जाने के बाद पूनम सॉरी दोनों के नाम बहुत मैच करते हैं, तो इतना जब कुछ हो जाने के बाद नीलम ने आराम करने का सोचा, तो अब उसकी शहनाई बजाने के बारे में सोचा जा रहा है। तो ये इसी ने सब कुछ गुड़ गोबर कर दिया था। गनीमत यह हुई कि उसकी शादी का प्रसंग जिस तेजी के साथ उठा था उतनी ही जल्दी दब गया। पम्मी के चले जाने के बाद तो किसी ने चर्चा तक नहीं की। जिंदगी फिर से अपने ढर्रे पर चलने लगी। लोग अपने में मसरूफ हो गए थे। सुमित और नेहा गोवा से लौट आए थे और अब सुदीप का सामान बंध रहा था। तो जैसे नीलम की शादी की लहर उठी थी वैसे ही वह लहर शांत भी हो गई। और पूनम जब अपने ससुराल चली गई तो उस समय उसके बाद अब कोई उसकी शादी को लेकर बातचीत नहीं करता था। जिंदगी फिर से अपनी तरह जैसे ज़िंदगी चलती थी वैसे ही चलने लगी और सब आपस में ही बिजी हो गए थे। सुमित और नेहा जो थे वो भी हनीमून से आ गए थे और अब सुदीप मतलब सुदीप अब कनाडा जाने की तैयारी कर रहा था। उसने शादी के लिए पंद्रह दिन की छुट्टी ले रखी थी, पर उसका मन हुआ कुछ दिन और बढ़ा ले ताकि ज़्यादा से ज़्यादा समय दीपू के साथ बिता सके। उस दिन ज्वाइन करने के लिए कॉलेज गई तो साथ में एक एप्लीकेशन भी लेती गई। प्रिंसिपल मैडम ने उस एप्लीकेशन की ओर देखा भी नहीं, बोली आज तुम नहीं आती तो घर पर संदेशा भेजने वाली थी। अब नीलम ने भी अपने कॉलेज में वो टीचर थी तो वहाँ पे उसने छुट्टी लेकर के रखा हुआ था कि कि ताकि वह अपने परिवार के साथ शादी के लिए समय बिता सके। और उसका जो मेन प्रेम था वह सुदीप के लिए ही था, क्योंकि सुदीप वो अपने सभी भाई बहन को बहुत ज़्यादा प्यार करती थी। लेकिन सुदीप इतने सालों बाद विदेश से भारत लौटा था तो उसके साथ और समय वो बिताना चाहती थी, इसीलिए वो अपने कॉलेज के प्रिंसिपल के पास जा कर के उनसे एक एप्लीकेशन ले करके जाती है कि मुझे और भी कुछ दिनों की छुट्टी चाहिए। लेकिन इससे कि पहले वह कुछ बोलती, जो प्रिंसिपल मैडम है वही उससे कहती है कि आज अगर तुम यहाँ पे नहीं आती तो मैं तुम्हारे घर में यह संदेशा भिजवा देती। क्यों, कोई ज़रूरी काम था? हाँ, ट्रांसफ़र ऑर्डर आया है, ट्रांसफ़र और प्रमोशन एक साथ। प्रिंसिपल बनकर जा रही हो? कहाँ? खैर जगह तो दूर बस्तर में है, पर सुनते हैं बड़ी शांत जगह है, कॉलेज भी नया नया है तो ज़्यादा समस्याएँ भी नहीं होंगी। लेकिन मैडम, अरे भाई अब क्या परेशानी है, अब तो तुम्हारी सारी जवाबदारियाँ खत्म हो गई हैं और भगवान की दया से you are a free bird now. तुम्हें तुम्हें तो अब ऐसे चैलेंज खुशी खुशी स्वीकार कर लेने चाहिए, बल्कि आगे बढ़ कर लेना चाहिए। अब यहाँ पे बेसिकली क्या हुआ था कि प्रिंसिपल मैडम के पास नीलम का एक ट्रांसफ़र लेटर और प्रमोशन लेटर। नीलम जो इतनी हार्ड वर्किंग थी वह सिर्फ अपने परिवार के लिए नहीं, वह अपने कर्म क्षेत्र में भी उतनी ही मेहनत किया करती थी। तो वह उस दिन कॉलेज आई थी अटेंडेंस देने के लिए, वह वापस से ज्वाइनिंग करने आई थी, लेकिन साथ में एक और भी रिक्वेस्ट लेके आई थी कि कि प्रिंसिपल उसे थोड़ी और दिनों के लिए छुट्टी दे दे। लेकिन प्रिंसिपल उल्टा उसे एक प्रमोशन के साथ ट्रांसफ़र लेटर थमा देती है और उसी पर वो उसे कहती है कि तुम्हारा ट्रांसफ़र हो गया है। तो फिर जब इस पर नीलम कहती है कि मैडम मैं क्या, मतलब वो कुछ बोलना चाहती कि मैं नहीं जा पाऊंगी, तो उसी पर वह प्रिंसिपल कहती है कि अरे अब क्या दिक्कत है, अब तो तुम्हारी छोटे भाई की भी शादी हो गई है, अब तो तुम एकदम फ्री बर्ड हो, तो अब तो तुम जा ही सकती हो। तो अब देखते हैं कि क्या कहती है। सो तो ठीक है मैडम, पर मुझे नहीं लगता कि मेरे भाई लोग मुझे इतनी दूर जाने देंगे। इस लाइन को अंडरलाइन कर लीजिए, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। तो उसी पर नीलम कहती कि वो तो ठीक है मैडम, मेरा ट्रांसफ़र हो गया है, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि मेरे भाई मुझे इतनी दूर जाने देंगे। वो लोग मुझसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, वो लोग मुझे अपने पास ही रखना चाहेंगे।
देख लो, पर मुझे लगता है बार बार प्रमोशन रिफ्यूज़ करना ठीक नहीं है। मेरे ख्याल से यह तीसरी बार हो रहा है। और प्रिंसिपल मैम कहती है ठीक है, अगर तुम्हारे भाई नहीं जाने देना चाहते तो, तो तुम देख लो, लेकिन मैं तो बस यही कहूँगी कि इतने जल्दी जल्दी अपना जो ट्रांसफ़र होता है उसे ठुकराना ठीक बात नहीं है। मतलब बार बार उसे ट्रांसफ़र लेटर आता था, लेकिन वह बार बार अपने परिवार वालों के लिए उसे ठुकरा दिया करती थी। मैडम फिर अपने अपने फाइलों में व्यस्त हो गई थी। छुट्टी की एप्लीकेशन उनके सामने सरका कर वह लौट आई। घर आते हुए रास्ते में उसने ढेर सारी खरीदारी की। सुदीप के लिए खादी का टू लेंथ और कुर्ते पजामे, सुषमा के लिए कोसा और चंदेरी साड़ियाँ और प्रिया के लिए सब प्रांतों की गुड़ियों का पूरा सेट, साथ ही प्रिया के मनपसंद रसगुल्ले भी। और जब वह घर आ रही थी तो वह बहुत मतलब उसके अंदर में एक उत्साह भी था, लेकिन वह उत्साह उसको लेकर नहीं था कि उसे प्रमोशन मिल गया, बल्कि उसको लेकर कि अब वह अपने परिवार के साथ एक समय गुजार सकती है। और वह इतनी नेक औरत थी, इतनी वह उदार औरत थी कि वह अब अपने घर वालों के लिए अलग-अलग तरीके की खरीदारी करती है, हर किसी के लिए वह तोहफा लेकर जाती है। लेकिन जैसे हम कहते हैं कि हम किसी के लिए कितना ही अच्छा क्यों ना सोच ले, 99% केसेस में यही होता है कि सामने वाला हमारी बुराई ही सोचता है, और वही यहाँ पे होता है कि घर पहुंचकर अपने कमरे में जाने के बजाय वह सीधे दीपू के कमरे की ओर ही चली गई, परंतु पैर दरवाजे में ही ठक गए। भीतर देवरानी जिठानी का प्रेमालाप चल रहा था। अलका कह रही थी, आप तो लकी है जीजी, फुर से उड़ जाएंगी। यह नेहा भी चार दिन बाद छोटू के साथ बेंगलोर चली जाएगी। उम्र कैद तो हम लिखवा कर लाए हैं, सो भुगतेंगे। और यहाँ पे सुषमा और अलका के बीच में एक मतलब जो देवरानी जिठानी के बीच में बीच में बातचीत हो रही थी। अलका क्योंकि सुजीत की पत्नी थी और सुजीत उसके साथ ही नीलम के साथ ही रहता था, तो मेन जो दिक्कत थी वो अलका को ही थी। अलका यही चाहती थी कि जल्दी से जल्दी नीलम की शादी हो जाए और वो वहाँ से चली जाए। तो इसी बात को वह सुषमा के साथ डिस्कस कर रही थी और यह बात नीलम को बहुत खराब लग जाती है, जो कि जाहिर सी बात है कि कोई अपने मन के भीतर से सब कुछ निकाल कर एक सेल्फलेस आदमी हो करके वह किसी के बारे में इतना अच्छा सोचता है, लेकिन जब उसके पीठ पीछे लोग ऐसा सोचते हैं तो किसे दुख नहीं होगा। क्यों, क्या करे भाई, हमने तो बहुत कोशिश की पर वे टस से मस नहीं हुई। अब यही समझ लो कि वे हमारी ननद नहीं, सास हैं और उन्हें हमेशा साथ ही रहना है। और उस पर सुषमा भी कहती है कि अरे हमने तो बहुत कोशिश किया कि वह शादी कर ले, यहाँ से चली जाए, लेकिन वह है कि टस से मस होती ही नहीं है। अब तो बस हम अब तो बस हमें यही समझ लेना चाहिए कि वह हमारी ननद नहीं, हमारी सास है और उन्हें हमेशा साथ ही रहना है। नीलम तो जैसे काट हो आई, नीलम एकदम से सन्न रहेगी, जो कि ऑब्वियस सा बात है। उसने अपने, उसे अप, उ, उसने अपने कानों पर विश्वास ही नहीं हुआ, यहाँ पे उ, उसे होगा। उसके आगे पीछे डोलने वाली, उससे मिश्री घुल स्वर में बात करने वाली अलका उससे क्या सचमुच इतना ऊब गई है कि उसके साथ उसे उम्र कैद सा लगने लगा है और अलका को उस कैद से रिहाई दिलाने के लिए ही शायद उसकी शादी का प्रपंच रचा जा रहा है। वाह। और यहीं पे एक नीलम यह सोचती है कि जो अलका उसके साथ हमेशा रहती है, क्या वो सचमुच नीलम से इतना उब गई है कि अब उसे अपनी ज़िंदगी उम्र कैद के जैसे लग रही है और शायद अलका को इस उम्र कैद से मुक्त करने के लिए उसके शादी के बारे में यह लोग सोच रहे थे। अब नीलम को सब कुछ रियलाइज होने लग जाता है। इसके बाद वहाँ खड़े रहना या उन लोगों से सामना करना उसके लिए संभव नहीं था। वह दबे पांव कमरे में लौट आई। इतनी देर तक हाथ में थामा हुआ सारा सामान उसने पलंग पर पटक दिया। अब उसे एहसास हुआ कि उसके हाथ दर्द कर रहे थे, पर यह बोझ तो कुछ भी ना था, इससे दस गुना बोझ तो उसके मन पर था। उसे वह कहाँ खाली करती, उस दर्द से निजात पाना क्या संभव था। और यहाँ पे अब वह एकदम सन्न रह गई थी। वह अपने कमरे में आती है, उसे विश्वास ही नहीं हो रहा था, क्योंकि जो अच्छे लोग होते हैं उनकी सबसे खराब चीज़ यही होती है कि वह यह सोचते हैं कि लोग, दूसरे लोग अच्छे होंगे। एक अच्छे व्यक्ति की सबसे बुरी बात यही होती है कि वह यह सोचता है कि सामने वाला भी एक अच्छा आदमी होगा। और यही यहाँ पे नीलम ने गलती कर दी थी। अपने परिवार वालों के बारे में उसने इतना अच्छा सोच लिया था कि उसे उनकी बारे उन, उनका कोई भी बुराई उसे नहीं दिखाई, उसे कुछ भी बुराई नहीं दिखाई देता था। और वह घर में आती है, वह सारा सामान जो भी गिफ्ट वह लेकर आई थी, वह सारा सामान वह बिस्तर पे फेंक देती है और उसके हाथ दर्द करने लग जाते हैं। मतलब इतने इतने देर से जो उसने सामान अपने हाथों में रखा था तो उत्साह के कारण उसे वह दर्द समझ में नहीं आ रहा था, लेकिन अब वह दर्द उसे समझ में आ रहा है। लेकिन यह दर्द कुछ भी नहीं है उस दर्द के सामने जो कि उसे अपने घर वालों से मिला हुआ था।
लेकिन फिर भी नीलम कुछ झगड़ा नहीं करती है। दूसरा कोई होता तो झगड़ा कर लेता कि यह मेरा घर है, तुम लोग निकल जाओ। लेकिन नीलम इतनी अच्छी रहती है कि वह अपने घर वालों में से किसी को भी कुछ भी नहीं बोलती है। रात खाने की मेज पर रसगुल्लों का एक बड़ा सा डोंगा सजा हुआ था। उसने शाही अंदाज में ऐलान किया, यह मेरे प्रमोशन की मिठाई है, प्रिंसिपल बनकर जा रही हूँ। और रात में एक छोटी सी पार्टी वह देती है, जहाँ पे वह यह कहती है कि यह पार्टी मेरी तरफ से मेरे प्रमोशन की खुशी को लेकर है, मैं प्रिंसिपल बनने जा रही हूँ। और यहाँ पे पूरा विषय चेंज हो जाता है। उसने ये सारी खरीदारी असलियत में इसलिए की थी कि वह अपने परिवार वालों के साथ समय गुजार सके, लेकिन अब वह भी समझ चुकी थी कि उसके परिवार वाले कैसे हैं, तो वह भी एक बहाना मार देती है कि मेरी प्रमोशन हो गई है, इसलिए मैं इतना कुछ कर रही हूँ। अरे वाह, कहाँ? जगह तो खैर बहुत दूर बस्तर में है, आजकल हर कहीं तो कॉलेज खुल गए हैं, पर सुनते हैं जगह बड़ी शांत है। मुझे तो इस समय सबसे ज़्यादा शांति की ही ज़रूरत है। इस आपाधापी से तंग आ गई हूँ, फिर बार बार प्रमोशन ठुकराना अच्छा भी नहीं लगता। पहले तो खैर मजबूरी थी, अब तो कोई बहाना भी नहीं रहा। और जब उस और जब वह बोलती है कि मेरा प्रमोशन हो गया, तो यहाँ पे आयरनी देखिए कि वह लोग कितना खुश होकर कहते हैं, अरे वाह, कहाँ, मतलब कहाँ प्रमोशन लगी है। वो लोग तो वो लोग तो और खुश हो गए कि हम तो शादी करके इसको विदा करने वाले थे, यह तो ऐसे ही विदा हो गई। तो उसी पर वह कहती है कि जगह तो काफ़ी दूर है, लेकिन काफ़ी शांत जगह है और काफ़ी बार मुझे प्रमोशन आ रहा था, तो ठुकराना मुझे इस बार ठीक नहीं लगा। इस बात पर सभी एक मत थे। रात बिस्तर में लेटी हुई वह दिन भर की घटनाओं का मन ही मन जायजा ले रही थी। दोपहर में उसने प्रिंसिपल मैडम से कितने दर्प के साथ कहा था, मैडम मेरे भाई लोग मुझे इतने दूर नहीं जाने देंगे। और यहाँ पर रात में वह सोते हुए सब कुछ सोच रही थी कि कैसे दिन भर वह अपने भाई को लेकर अपने प्रिंसिपल को बोल आई थी कि मेरे भाई बहन उस, उसे कहीं भी नहीं छोड़ेंगे। लेकिन आयरनी देखिए कि वही लोग चाहते हैं कि यह जल्द से जल्द इस घर से से दूर हो जाए। पर कहाँ किसी ने भी तो प्रतिवाद नहीं किया। पम्मी ठीक ही कह रही थी, बल्कि उसने तो रिटायरमेंट के बाद की बात कही थी। पर नीलम को लग रहा था कि घर में उसकी हैसियत अभी से किसी फालतू सामान की सी हो गई है। और वह जो सोच रही थी कि उसके भाई बहन उसे कहीं भी नहीं जाने देंगे, वह एकदम झूठ था। उसे अब पम्मी यानी पूनम की बातें उसे अब बिल्कुल सच रही, सच लग रही थी कि पूनम ने जो कहा था कि एक बार तुम रिटायर हो जाओ तो तुम्हारी इस घर में जो हैसियत है वह किसी सामान के जैसी रह रह जाएगी, तो वही यहाँ पे हुआ था। बल्कि रिटायरमेंट से पहले ही यहाँ पे रिटायरमेंट तो दूर की बात है, यहाँ पे तो बस इसी, यहाँ पे तो नॉर्मल सा एक बातचीत हुआ था, उसी के बाद नीलम को यह लग रहा था कि, कि रिटायरमेंट के बाद का जो सीन पूनम ने उसे कहा था वह अभी अभी उसके साथ हो रहा है। तो यही यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कैसे एक आदमी अपने परिवार के प्रति अपना पूरा जीवन समर्पण कर देता है, लेकिन वह परिवार इतना मतलबी होता है कि वह उसे अप्रिशिएट तो करना दूर, वह उसकी बुराई ही करता रहता है। वह यही चाहता है कि जल्द से जल्द वह आदमी उसके यहाँ से चले जाए ताकि वह लोग अपने तरीके से अपने घर में रह सके। और यहाँ पे भी हम यही देखते हैं कि जिस बेटी को सब पराया धन कहते हैं, अंत में वही काम आती है। पूनम ने सचेत करके कहा था, पूनम ही थी जो कि सचमुच नीलम को मानती थी, इसीलिए उसने कह दिया था कि तुम तो अभी काम कर रही हो इसीलिए तुम सेटल्ड हो, लेकिन जिस दिन तुम्हारा रिटायरमेंट हो जाएगा उस दिन देखना तुम्हारी हालत इस घर में कैसी रहती है। और वह इस बात को थी तो जो कि हम लोग बहुत समय पे देखते हैं कि जो बेटियां होती है वही किसी घर को अच्छे तरीके से संभालना जानती है। सो यही यहाँ पे हम देख रहे हैं कि पूनम किस तरीके से नीलम का भला चाहती थी और शायद इसीलिए वह नीलम की खुशी शादी के ऊपर में इतना ज़्यादा उसने जोर दिया था। वह यही चाहती थी कि नीलम जल्द से जल्द शादी कर ले और यहाँ से चली जाए, इसलिए नहीं कि उसका परिवार उसे नहीं देखेगा, बल्कि इसलिए कि अगर शादी हो जाएगी तो उसके पास एक सहारा होगा और उस सहारे को अपना बना करके वह अपनी ज़िंदगी खुशी से जी पाएगी। ठीक है, तो आज का लेक्चर था, बहुत लंबा लेक्चर हो गया है, लेकिन समझने के लिए कभी भी टाइम नहीं देखना चाहिए। Okay, so that was all for today. मिलते हैं एक अगले वीडियो में एक अगले लेक्चर के साथ। तब तक के लिए do take very good care of yourselves. Bye, take care of yourselves, have have a very nice day. जय हिंद।